हेलो मुच्छु तो हम लोग solve करते हैं एक IAT का important question जो question हमारा based है increasing decreasing मतलब application of derivative topic पे ठीक है आप देखो question पढ़ते हैं हम लोग let f be a real value function define on real number minus minus 1,1 and given by fx is equal to 3 log with base e x minus 1 upon में x plus 1 minus 2 by x minus 1 ठीक है इसने बोला then in which in which the following interval the function fx is increasing इसने बोला है कि इन में से किस interval के अंदर आपका function fx है वो increasing है तो आपको इसमें find करना है कि कम हमारा जो function fx है वो increasing होगा अब increasing के लिए जो आपको क्या पता है कि f dash x क्या होना चाहिए greater than equal to 0 तो हम वही apply करेंगे तो पहले हमें fx लिकालना पड़ेगा तो इन रखा log e base x minus 1 upon x plus 1 minus 2 by x minus 1 अब देख़े होगे fx is equal to log a by b is log a minus log b x minus 1 minus log of x plus 1 minus 2 by x minus 1 अब इसका derivative करेंगे तो f dash x आ रहा है हमारा 3 इसका 1 upon में x minus 1 x minus 1 का 1 minus 0 minus 1 by x plus 1 x plus 1 का 1 plus 0 minus का 2 1 upon में इसका x minus 1 का x minus 1 का whole square x minus 1 का 1 तो आगे 3 इसका एलसिम लोगा तो आएगा x plus 1 minus x minus 1 upon में x minus 1 x plus 1 ठीक है और plus का 2 by x minus 1 का whole square यहाँ पे x x cancel out होगे 1 plus 1 2 यहाँ आगे 6 upon में x minus 1 x plus 1 plus का 2 by x minus 1 का whole square इसका एलसिम लेंगे तो आएगा यहाँ पे x minus 1 का whole square और x plus 1 तो यहाँ पे आएगा 6 into में x minus 1 plus का 2 into में x plus 1 ठीक है अब इसको simplify करेंगे तो f dash x हमारे पास आ रहा है यहाँ से 2 को में ले ले दाओ तो यहाँ पे आएगा 3x minus का 3 plus x plus 1 ठीक है 3x minus का 3 plus x plus 1 और divide में x minus 1 का whole square x plus 1 यहाँ आगे 2 times of यहाँ पे आगे 3 4x minus का 2 एक और 2 को मलेंगे तो आएगा 4 बाहर यहाँ पे आएगा 2x minus 1 whole upon x minus 1 का whole square और x plus 1 ठीक है यह हमारे पास आगे f dash x अब यह हमें get than equal to 0 देखना है ठीक है तो अब यह हमारा कुस्सर ना पहुंच गया in equality में वैसे in equality के इसका मैंने एक video डाल रखा है in equality के उपर तो अगर आब वो देख लेते हैं तो फिर यह सारी चीजिए तो आपको बहुत अच्छे से clear हो लें फिलाल इसको समझते हैं सबसे पहले हमारा काम होता है critical value करना critical value मतलब हम हर एक bracket को 0 गूट करेंगे तो x के value आएगी 1 by 2 1 और minus 1 इसको number line पर plot करेंगे पहले आएगा minus 1 फिर आएगा 1 by 2 फिर आएगा हमारे पास 1 ठीक है अब देखो यहाँ minus infinity और यह infinity अब वैसे इसमें बोल रखा था कि जो हमारा function है define है r minus minus 1 को number 1 पर minus 1 पर हमारे define नहीं है minus 1 पर define नहीं है वैसे यहाँ से पता लग रहा है तो माइनस टू अगरा मुट करता हो तो यह क्या आएगा फोर इंटू में यह हमारे पास आएगा negative यह तो positive रहेगा क्योंकि square है में साथ ठीक है minus का यहाँ पूट करूंगा तो वह भी क्या आएगा negative negative मिला कि हो गया positive तो यह हमारे पास आएगा positive ठीक है हमारे पास positive यह आगया negative तो यह हमारा negative पूर्शन हो गया ठीक है फिर अगर हम वन बाइटू से वन के बीच की वैल्यू जैसे की 0.75 पूट करेंगे तो यह आएगा positive यह पूजिटीव पूजिटीव तो यह हमारे पास आगया पूरा पूजिटीव अगर वन से बड़ी वै यहां से यहां तक ठीक है उसके बाद फिर वन बाइटू पर हमारा function defined है क्योंकि वन बाइटू पर डिफाइन है function वन बाइटू पूट करों तो equal to 0 आएगा और equal to 0 आ सकता है तो यहां से लेकर के यहां तक की value बस यह value नहीं आएगी बाकिसारी हो जाएगी तो हमारा इसमे बाइटू से infinity, 1 by 2 से हमें रखना है infinity, infinity पर open आता है, 1 by 2 पर close रखना है हमें और उसके इंदर 1 नहीं आना ची तो 1 पर हमने set function में 1 की value लिग दी और इसको कर दिया bracket में 1 तो इस interval में हमारे पास function होगा वो क्या होगा? increasing होगा, तो इसमें हमारा option number इसका 1 वाला correct है, 1 आपका option character, ठीक है, मैं एक बार आपको दुबारा बोल रहा हूँ, अगर आपको inequalities में problem है, तो मैंने inequalities के base पे एक video बना रखा है, वहाँ से जाके इसको देख सकते हैं, ठीक है, thank you